हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का काफ़ी टाइम हो चुका है, यानी साढ़े दस पौने ग्यारह के लगभग हो चुका है और आज दोनों बच्चे ना रिकॉर्ड तोड़ एकदम सोए हैं। आज दोनों की छुट्टी है तो कोई स्कूल जाने का टेंशन नहीं था, तो अभी जाके कहीं उठे हैं। तो बस उठने के बाद ये लोग बिस्तर उस्तर ठीक कर रहे थे। हम बोले बिस्तर ठीक कर लो फिर बाकी का काम हम कर ले। और आज वॉशिंग मशीन निकाले हैं क्योंकि कल हम लोग मार्केट गए थे ना, तो सर्फ लेकर आ गए थे, तो बस अब सर्फ का यूज़ करना भी तो बनता ही है। तो आज हम वॉशिंग मशीन निकाले हैं, लेकिन अभी ना वहाँ पे पाइप का कनेक्शन नहीं हुआ है, तो हम वॉशिंग मशीन से सब धो के और उसके बाद यहाँ हैंडपम्प के पास आ चुके हैं। जिया हैंडपम्प चलाएगी और हम ना सब खंगाल खंगाल के और तार पे डाल देंगे। तो ड्रायर अब सोचे तो थे पहले कि ड्रायर भी यूज़ करेंगे, ले जाके ड्रायर करके फिर डालेंगे, लेकिन फिर अभी है ना बार बार ले लेके अंदर जाओ फिर लाओ तो बहुत ज़्यादा झमेला लग रहा था। तो इसको ऐसे ही करके जो पानी निचोड़ के और डाल देंगे। धूप बहुत तेज़ है तो सूख ही जाएगा, ड्राई करने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन हाँ एक चीज़ बताएं, जैसे कि ये हैंडपम्प से ना पहले जब मेरी जब नई नई शादी हुई थी तो हैंडपम्प का काफ़ी ज़्यादा यूज़, क्योंकि हम लोग क्या हैंडपम्प ही था उसी में धोते थे, लेकिन फिर अब ना आदत ख़त्म हो गई है ना, तो बैठ के धोने का एक अलग मज़ा भी आ रहा था और उसके बाद सज़ा भी आ रहा था, जैसे थकावट हो गई थी तो अच्छा लग रहा था। नया नया ये सब चीज़ है ना तो अच्छा लग रहा है। तो जब मेरे ख्याल से नल का कनेक्शन हो जाएगा ना, उसके बाद भी ना हैंडपम्प के पास धोने का मज़ा ही कुछ और होता है। और यहाँ पर जैसे अच्छे से सब खंगाल भी देते हैं, वैसे तो वॉशिंग मशीन में उतने अच्छे से नहीं खंगल रहा था, लेकिन जिया का हालत देखिए, हैंडपम्प ना हम लोग का टाइट है, जैसे मेहनत तो लगती ही है हैंडपम्प चलाने में, तो वो थक गई थी, तो कभी हम चला ले रहे थे, कभी जिया चला ले रही थी, तो कभी बच्चे भी आके चला ले रहे थे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो बस बहुत ज़्यादा धोए हैं तो खंगालने में टाइम भी लगेगा, तो खंगाल लेते हैं और उसके बाद यहीं तार पे ना डाल देते हैं। तो एक बार का ना सब खंगाल चुके हैं और अब डाल देते हैं तार पर। तो कुछ यहाँ पे डालेंगे सामने वाले तार पे और कुछ उधर वाले तार पे, क्योंकि इतना सारा था ना धोने के लिए कि एक दो बार में तो हुआ ही नहीं। आखिर जब ये सूख गया तो शाम को ना फिर से पूरे तार पर डाले थे, क्योंकि धोने के लिए बहुत कुछ था। जब हम लोग आए ना तो जो साफ़ था वो भी आ, सब मिक्स हो गया था, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या साफ़ है क्या गंदा है, सब आपस में ना मिक्स हो गया था। और जो जो चादर हम लोग बांध बांध के लाए थे, जो यूज़ हुआ था वो भी गंदा हो गया था, तो वो सब भी धोना था, बहुत सारा धोने के लिए हो गया था। तो दो तीन दिन ना अब लगातार वॉशिंग मशीन ऑन होगा और लगातार बस ऐसे ही धोबी घाट खुलेगा।
तो <laughs> दोनों लोग मिलके करेंगे। कल से तो जिया का स्कूल स्टार्ट ही हो जाएगा, कल जाएगी ही। फिर उसके बाद एक दिन रेस्ट मिल जाएगा, यानी कि संडे का मिल जाएगा। तो संडे को फिर से तो यहाँ पे देखिए सारे बच्चे आ गए। जब छुट्टी हो जाता है ना, जैसे आज स्कूल बंद है तो सारे बच्चे घर ही में हैं, तो सब आ गए हैं मेरी हेल्प करने। जैसा लग रहा है ना कि मैं ना पहली बार ऐसा इतना सारा काम कर रही हूँ कि सबकी हेल्प की ज़रूरत <laughs> होगी, तो सब लोग आ गए। और ना मेरे लिए भी थोड़ा सा नया है ना, मैं वो उठा उठा के वहाँ पे डाल दे रही थी और जिया आके ना सब कुछ साइड में कर रही थी, क्योंकि आना जाना इसी में था। और पानी जैसे कि सब में से गिर ही रहा था क्योंकि ड्रायर में नहीं डाले थे, तो बार बार जिया इधर साइड करी। और हम कह रहे थे ना कि थोड़ा ही देर धूप लगेगा सब कुछ सूख जाए, क्योंकि बहुत सारा डालने के लिए थे। और अभी देखिएगा कैसे जिया मेरे ऊपर गुस्सा आएगी और उसके बाद ना सब चीज़ें <laughs> देखिए साइड में करती चली जा रही है, जबकि सोनू लोग सब लोग बोले कि अरे डाल दीजिए जल्दी से सूख जाएगा, लेकिन नहीं, जिया को ना सबका ख्याल है। और ये चीज़ अच्छी बात है कि आप ना खुद से पहले ना दूसरे के बारे में सोचिए कि कहीं किसी को दिक्कत ना हो आपसे, तो ये चीज़। और धूप ना बहुत तेज़ वाली, अब हम लोग के यहाँ ऐसा लग रहा है ना कि गर्मी आ गई। और रोज़ा में अब तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा लग रहा था, और जब स्कूल जाने लगते ना तो पैदल आना जाना तो भी बहुत ज़्यादा। तो अभी हाँ, दोपहर का ढाई ढाई बज रहा था और इनके आने में अभी आधा आधा घंटा है। तो मैं खाना बना रही थी। रीज़न ये कि आज हम लोग को ना वो वाले घर पे जाना है जहाँ पे हम लोग रहते थे ना, वहाँ पे जाएंगे, वहाँ से बहुत सारा सामान वामान लेकर आना है। कुछ जो पोस्टर था, घड़ी था, सब कुछ लगा हुआ है, वो खोलना है। प्लस हम लोग को जो रेक लगा हुआ है ना, रेक वो खोलना है। तो सब चीज़ आज खोल खोल के लाना, जितना हो सकेगा, जितना बाइक से मैं लोड करके ले आ सकती हूँ, तो वो सब है। तो खाना यहाँ पे रेडी करके जाते हैं, फिर आएंगे, फिर थके रहेंगे ना, तो फिर खाना बनाने का मन नहीं करता। तो मैं सोची ना कि खाना बना लेते हैं। तो आज दाल चावल और भिंडी की भुजिया बना दे रहे हैं, और इससे अच्छा और क्या होगा। और आम का जो जो चटनी था कल जो रात में पीसे थे वो भी है।
तो अभी उल्टा, तो अभी ना चार साढ़े चार के लगभग हो रहा है, साढ़े चार ऐसे ही कुछ हो रहा है। और हम लोग अभी घर जा रहे हैं, यानी कि जो पहले वाला रूम था ना वहाँ पे जा रहे हैं।
तो कितने दिन बाद आए हैं। तो ये वाला घर कितना उजाड़ उजाड़ सा लग रहा है, और कितने दिन बाद आ रहे तो और भी जैसा अजीब सा लग रहा है। पूरा धो के गए थे लेकिन गंदा हो गया है। और मेरा किचन, अभी किचन में भी ना बहुत सामान अभी बाकी है, बहुत क्या छुटू पुटू छुटू पुटू। ये रेक निकालना है ना,
इसको हम टांग ले रहे हैं। ये पोस्टर भी ले लें। तो जो जो सामान लेना था वो वो हम लोग ले चुके हैं। सब इकट्ठा कर लिए। पोस्टर सब कुछ था ना। अरे पीछे का तो दरवाज़ा खुला ही है। और ये सब खोलने वोलने में ना पर्दा वर्दा तो टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया और रोज़ा खुल चुका है। टाइम हो गया। हम लोग सोचे थे कि हम लोग पहुँच जाएँगे, लेकिन नहीं पहुँच पाए। कोई नहीं, चलते हैं।
तो अभी रात का ना साढ़े नौ, पौने दस के लगभग हो रहा था, आए और उसके बाद इतना थक गए थे कि फिर ब्लॉग बनाने का मेरा मन ही नहीं किया था। तो खाना वाना खा के बर्तन वर्तन धो चुके थे और ये है सहरी का टाइम और रात में ना इतना ज़्यादा थक गए थे कि मुझे याद ही नहीं पड़ा कि आटा सान के रखना है। वैसे तो रोज़ रात में हम आटा सान के ही सोते हैं, लेकिन कल थक के गए थे ना, इसीलिए नहीं आटा साने थे। तो अभी सहरी का टाइम है और आज ना आँख भी थोड़ा सा देर में खुली। वैसे तो घड़ी में जब अलार्म बजा ना तो आँख तो खुल गई थी, लेकिन ना उठने का मन ही नहीं कर रहा था, उसकी वजह से थोड़ा सा लेट हो गया। तो बस फटाफट आटा वाटा सान चुके हैं और जल्दी जल्दी बनाएँगे क्योंकि लेट हो गया, अभी बच्चों को भी जगाना है, दोनों बच्चे उठेंगे फिर ब्रश व्रश करेंगे, तब तक तो जल्दी जल्दी मेरा पराठा बन ही जाएगा रोज़ की तरह। लेकिन हाँ एक चीज़ है, मैं आप लोगों से पहले भी शेयर करी थी कि वहाँ पे और यहाँ पे ना बहुत अंतर है। यहाँ पे जैसे कि अभी आपको दिखाएँगे, खिड़की खोलेंगे ना तो इधर भी सब लोग हैं, तो सब लोग सहरी के टाइम जैसे उठते हैं ना तो चहल पहल रहती है, अपने घर का भी चहल पहल रहता है और आस-पास का भी चहल पहल रहता है ना, तो डर नहीं लगता है। आप आराम से अगर छत पे भी चाहे तो छत पे भी टहल सकते हैं। तो जब आहट मिलती रहती है ना तो थोड़ा सा हौसला मिलता है कि हाँ चलो भैया और भी <laughs> कुछ करो, नहीं तो ऐसे जब हम लोग वहाँ पे रहते थे ना तो उठो तो सिर्फ सन सन्नाटा रहता था, बस जैसे लगता ना कि आप ही हैं। और थोड़ा सा मुझे ना झिझक भी होता था कि अब सहरी के टाइम उठ रहे हैं, कुछ हो रहा है, आवाज़ तो नीचे और बगल में भी लोग रहते हैं तो उनकी भी नींद ख़राब होती है ना, तो ऐसा थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है। तो बस जिया आ चुकी है, उसको दे दिए हैं चाय पराठा। हम बोले कि लेट हो रहा है, पहले तुम लोग खाना शुरू करो, फिर लास्ट में हम अपना लेकर और आके फिर बैठ जाएंगे तो हम भी सहरी कर लेंगे। ऐसे ही होता है जब कभी है ना आप आलस कर दीजिए, लेट हो जाए, और ना जब लेट होता है ना तो लेट पे लेट हो जाता है। आटा भी नहीं सान के <laughs> रखे थे, आँख भी आज थोड़ा सा लेट में खुली तो हो ही गया। दोनों बच्चे उठ चुके हैं, ब्रश व्रश कर चुके हैं और उसके बाद अपना बैठ गए थे। और मैं इन लोग से कह रही थी ना कि फटाफट खाओ, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता है। दोनों लोग जहाँ पे बैठ जाती है ना उसके बाद हंसी मजाक इधर उधर सब होते होते ना ये लोग का ऐसे ही खेल तमाशा चलता रहता है, तो लेट तो हो ही जाता है। और बिस्तर का हालत देखिए, अभी सब खा खा के ना दोनों लोग फिर से बेड में चली जाएँगी और सोई जाएँगी और मैं थोड़ा सा इधर उधर रहूँगी और फिर उसके बाद सब काम फिर स्टार्ट हो जाएगा, मेरा जो डेली का रूटीन है वो। तो चलिए फिर आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। आई होप कि आप लोगों को ना अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ। अब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।